नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। I hope दोस्तों आप लोग यहाँ पर सभी अच्छे होंगे। दोस्तों हम इस वीडियो में निफ्टी के बारे में बात करेंगे और बैंक निफ्टी के बारे में बात करेंगे कि अपन कल किस तरीके से प्लान कर सकते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी में। दोस्तों अगर मार्केट को देखा जाए तो मार्केट कहीं ना कहीं दो दिन हो चुका है, सोमवार मंगलवार, यहाँ पर मार्केट पूरा एक तरीके से वॉलेटाइल है। ऑप्शंस के प्राइस यहाँ पर नहीं बढ़ रहे, जबकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा ऑप्शंस के प्राइस दिखे और इसके पीछे का रीज़न क्या, हम रीज़न को भी समझने वाले हैं। थोड़ा सा अपन यहाँ पर डाउ फ्यूचर को समझेंगे, डॉलर इंडेक्स को समझेंगे, तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये वीडियो इन डेप्थ होने वाला है ताकि आपको पता चल सके कि आप कल किस तरीके से प्लान कर सकते हो। दोस्तों जो मैंने आपको लेवल दिए थे निफ्टी और बैंक निफ्टी में, मैंने बैंक निफ्टी का एक सपोर्ट आपको बताया था, मार्केट आया यहाँ पर प्रॉपर सपोर्ट लिया, अपने को ऊपर जाता हुआ देखने को मिला। फिर यहीं पर मार्केट साइडवेज हो चुका था। निफ्टी का अपना एक सेलिंग का एरिया था, बट अपने को प्राइस एक्शन यहाँ पर देखने को नहीं मिला, तो यहीं से प्राइस ने क्या लिया, सपोर्ट लिया और यहाँ से अपने को ऊपर जाता हुआ देखने को मिला। लास्ट टाइम पे निफ्टी ये ऊपर क्यों गया था उसके पीछे का रीज़न दोस्तों सिंपल था। जब मैं लाइव था तो मैंने कहा था कि मार्केट कहीं ना कहीं फिबोनाची का रिट्रेसमेंट ले सकता है और निफ्टी ऊपर जा सकता है। मैंने इस टाइम पे बोला था, एक बज के पंद्रह मिनट मैंने यहाँ पर निफ्टी के बारे में कहा था कि निफ्टी ऊपर जा सकता, तो निफ्टी प्रॉपर ऊपर भी गया है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कहना चाहता हूँ यार, अगर आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा। दोस्तों मैंने क्या बोला था आपको कि मैं फिन निफ्टी में प्रॉपर प्लान करूंगा आपके लिए। और मुझे यहाँ पर लगा फिन निफ्टी का जीरो हीरो के चलो जाएगा ये। 95 का प्राइस दोस्तों, स्टॉप लॉस था 85 का, इसने जो हाई बनाया एक सौ पंद्रह रुपये का हाई बनाया। देखा जाए तो मोटा मोटी यहाँ पर इसने 20 पॉइंट दिए हैं। फिर मैंने इसको क्या करा था, 112 पर एग्जिट करने का बोल दिया था। दोस्तों मेरे जो लेवल होते हैं ओनली फॉर एजुकेशन पर्पज़ के लिए होते हैं, ताकि आप सीख सको कि मैं अगर लेवल दे रहा हूँ तो उसके पीछे का रीज़न क्या, आप चार्ट को प्रॉपर आइडेंटिफाई कर सको मेरे लेवल किसके ऊपर हैं। ठीक है, तो कहीं ना कहीं मैं कहूँगा आपको कि टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा, जिसका लिंक दोस्तों मैंने जो है प्रॉपर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मेरे नाम से बहुत सारे फेक टेलीग्राम चैनल है दोस्तों, उनसे आपको बच के रहना है। तो जो लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में वहीं से कीजिएगा। अगर आपको मेरा टेलीग्राम नहीं मिल रहा है तो क्या कीजिएगा, मुझे व्हाट्सअप कर दीजिएगा, मैं अपने टेलीग्राम का यूज़र नेम आपको भेज दूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं किस तरीके से अपन जो है प्लान कर सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर देखो दोस्तों, डॉलर इंडेक्स यहाँ पर कहीं ना कहीं अगर ये एक सौ पाँच पॉइंट जीरो नाइन थ्री मतलब one zero five point zero nine three का अगर ये ब्रेकआउट करता है तो फिर कहीं ना कहीं अपने मार्केट में दिक्कत आ सकती है, अपना जो मार्केट है यहाँ पर गिर भी सकता है। क्योंकि अगर ये ब्रेकआउट करेगा तो अपने को कहीं ना कहीं ये ऊपर जाएगा, तो अपने को जो मार्केट नीचे आता हुआ देखने को मिलेगा। बट यहाँ पर देखने वाली बात दोस्तों यहाँ पर ये आती है, थोड़ा लॉजिक समझना। इंडिया विक्स को देखो, रीज़न यही है, जो ऑप्शंस के प्राइस जो देखे हो रहे हैं ना उसके पीछे का रीज़न देखो कि जो अपना इंडिया विक्स है वो कहाँ पर चल रहा है, ग्यारह पॉइंट पैंसठ पर चल रहा है।
देख रहे हो ये नवंबर के महीने कहाँ पर आया था, आठ पॉइंट सत्तर पे आया था, यानी एट पॉइंट सत्तर पे अपना ये जो इंडिया विक्स आया था, और अभी कहाँ है यहाँ पर। वही अगर आप देखते हो दोस्तों, कहीं ना कहीं जब चुनाव चलता है, चुनाव जब होते हैं उससे पहले पहले जब अपना इंडिया विक्स था, अगर 19 में देखा जाए तो उस टाइम पे कहाँ पर था अपना इंडिया विक्स, कहीं ना कहीं यार उस टाइम पे था, उस टाइम पे अपना इंडिया विक्स बढ़ रहा था, यानी करेक्शन हो रही थी देखा जाए तो। अगर मोटा मोटी अगर देखा जाए तो करेक्शन हो रही थी, बट इस बार थोड़ा सा उल्टा हो रहा है। मैंने आज थोड़ा सा देखा था इसको, अगर अपन चौदह का देखें तो यहाँ पर आप देखोगे चौदह में इंडिया विक्स बढ़ रहा था, मतलब करेक्शन हो रही थी। और जैसे अपना यहाँ पर कहीं ना कहीं चुनाव का रिजल्ट आने के बाद मार्केट ऊपर गया था, मतलब इंडिया विक्स नीचे आया था और अपना मार्केट ऊपर गया था, आप देख सकते हो इस तरीके से। तो आज इस बार क्या ना थोड़ा सा उल्टा हो रहा है, क्या पता रिजल्ट क्या आएगा, बट काफ़ी लोग तो सोच रहे हैं भाई जो रिजल्ट आना चाहिए वो तो आएगा ही है, बट इस बार थोड़ा सा उल्टा हो रहा है कि जो अपना इंडिया विक्स है वो कहीं ना कहीं डाउन साइड की तरफ आ रहा है। तो देखते गए क्या होता है, अगर ये ऊपर जाता है तो फिर अपने कहीं ना कहीं करेक्शन होती हुई भी देखने को मिल सकती है मार्केट में। और मैं आपको दिखा देता हूँ करेक्शन का रीज़न क्या होगा। थोड़ा सा बैंक निफ्टी का ये चार्ट देखो, आपको लॉजिक समझाता हूँ। थोड़ा सा यहीं पर आ जाओ कि इसने क्या करा है कि जो अपना प्रीवियस डे का जो हाई होता है, प्रीवियस डे का जो हाई होता है, इस प्राइस पर प्राइस प्रॉपर आया, इसका ब्रेकआउट दिया, कैंडल नीचे क्लोज हो चुका है। मतलब अगर देखा जाए तो इसमें एक शूटिंग स्टार अपने को जो है बैंक निफ्टी अपने को देखने को मिल रहा है। प्राइस तो ऊपर गया, बट लास्ट टाइम पे क्या हुआ, सेलर ने यहाँ पर इसको सेल कर दिया। फिर दोस्तों अगर अपन पूरा बैंक निफ्टी का चार्ट देखें ना तो अपने को बैंक निफ्टी में एक पैटर्न देखने को मिल रहा है। हमको इस तरीके से यहाँ पर एक पैटर्न अपने को देखने को मिल रहा है, अगर हम देखें तो ये। अब मुझे बताओ दोस्तों ये पैटर्न कौन सा है, मतलब अभी चुनाव का रिजल्ट नहीं आया है, मार्केट भी इस रेंज के अंदर फंसा हुआ, मैं भी यहाँ पर क्या करेक्शन हो चुनाव तक, फिर मार्केट क्या करे ऊपर जाए, ये हो सकता है क्योंकि मार्केट कहीं ना कहीं प्रॉपर सिमेट्रिकल ट्रायंगल फॉर्म अपने को यहाँ पर होता हुआ देखने को मिल रहा है। और कहीं ना कहीं मार्केट में करेक्शन होते तो कहाँ तक हो सकती है यार, अगर गिरता है दोस्तों तो फिर कहीं ना कहीं यार मार्केट आपको कम से कम सात सौ से लेकर आठ सौ पॉइंट का फॉल आपको देखने को मिल सकता है बैंक निफ्टी में, क्योंकि अगर ये प्रॉपर इस सेटअप को फॉलो करता है तो। यहीं पर आ जाते हैं और यहीं पर अगर अपन देखते हैं निफ्टी भी सेम कर रहा है दोस्तों। निफ्टी भी क्या किया, यहाँ पर था इसका बाईस पाँच सौ पच्चीस का हाई, ये कैंडल जो है बाईस हज़ार पाँच सौ तीस का हाई बनाया इसने, और क्या हुआ नीचे क्लोज हो गया। ये जो अपना कैंडल था इसके नीचे क्लोज हो गया, यानी यहाँ भी क्या हो रहा है, बार बार ये पी डी एच यानी प्रीवियस डे का जो हाई होता है उसके नीचे बार बार प्राइस क्लोज हो रहा है। अगर मैं कहूँ दोस्तों जो अपना व्यू है, मेरा जो व्यू है कि मार्केट कहीं ना कहीं छोटी मोटी करेक्शन इसमें आ सकती है, मैं दो दिन से लगातार बोल रहा हूँ, मैं अपने टेलीग्राम पर चार्ट भी भेजा हूँ, आप उस चार्ट को जाके चेक जरूर कीजिएगा। मेरा जो व्यू है कि मार्केट में कहीं ना कहीं छोटी छोटी करेक्शन आ सकती है, सात सौ से लेकर आठ सौ पॉइंट मेरे हिसाब से बैंक निफ्टी आपको देखने को मिल सकता है। और जो मेरा निफ्टी का टारगेट है वो यहाँ पर बाईस हज़ार दो सौ तक का, निफ्टी कहीं ना कहीं यहाँ तक आ सकता है। तो देखते हैं क्या होता है। बट दोस्तों अगर ये डॉलर इंडेक्स बढ़ता है तो कहीं ना कहीं अपने लिए थोड़ा सा नुकसान होगा। और वहीं अगर अपन देखें यूएस का जो बॉन्ड है अगर ये बढ़ता है तो अपने लिए आईटी सेक्टर के लिए ये भी एक खतरनाक साबित होगा। अगर ये बढ़ेगा तो फिर अपना आईटी सेक्टर भी नीचे आता हुआ देखने को मिल सकता है। चलिए किस तरीके से प्लान करना है उससे पहले अपन डेटा चेक कर लेते हैं। डेटा से पहले याद आया मेरे को यार डाउ जोन फ्यूचर देख रहे हो गाइस कहाँ पर है ये नेगेटिव, देखो 340 पॉइंट। उसके पीछे का रीज़न ये है यूएस बॉन्ड का जो चार्ट आप देख रहे हो ना ये बढ़ता जा रहा है। ये भी कहीं ना कहीं खतरे की घंटी मेरे को यहाँ पर दिख रही है कि यूएस का जो डाउ जोन का जो फ्यूचर है वो यहाँ पर लगातार नीचे आता हुआ देखने को मिल रहा है। और अगर आप यहाँ पर देखते तो अपने को इसमें एक डबल टॉप टाइप का पैटर्न भी अपने को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। थ्री मंथ के चार्ट में देखा जाए तो बड़ा टाइम फ्रेम है ये, बट कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा अपने को ये दिक्कत कर सकता है मार्केट में। अगर अपन पूरे मार्केट को देखें, पूरे वर्ल्ड को देखें दोस्तों, तो अपन चेक कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया नेगेटिव है भैया, हांगकांग पॉजिटिव है, इसका कुछ आज उल्टा फंडा चल रहा है मेरे भाई। इंडोनेशिया, जापान देखा जाए तो नेगेटिव ही मानो आप, मलेशिया पॉजिटिव है, न्यूजीलैंड नेगेटिव है, पाकिस्तान को छोड़ दो, फिलीपींस यहाँ पर नेगे, नेगेटिव है, सिंगापुर यहाँ पर पॉजिटिव है, साउथ कोरिया यहाँ पर देखा जाए अगर अपन अपने यूएस को अगर अपन फॉलो करते तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा अपने को जो है डाउ फ्यूचर यहाँ पर नेगेटिव है, तो दिक्कत वाली बात यहाँ पर हो जाती है दोस्तों। मार्केट पहली बात तो ऊपर नीचे क्या हो रहा है कि मार्केट में जो ऑप्शन चेन है, जो डेटा है वो बराबर है। अगर मैं दिखाता हूँ यहाँ पर, आप कॉल राइटर का नंबर देखो कि पाँच करोड़ का जो कॉल राइटिंग है और यहाँ पर चार करोड़ सत्तर लाख का पुट राइटिंग है। अब मार्केट जाए तो बेचारा कहाँ पर जाए, क्योंकि इस साइड से पुट राइटर बैठा है, इस साइड से कॉल राइटर बैठा है। जैसे कि अगर अपन चेक करते हैं मार्केट में 47,500 का लेवल, देखो क्या अंतर अपने को देखने को मिल रहा है, यानी तीस लाख का कॉल का वही है तो उनतीस लाख का पुट का वही है। तो मार्केट कहीं ना कहीं जो दोनों साइड से जो कॉल राइटिंग हो रही है, दोनों साइड से पुट राइटिंग हो रही है, इसी की वजह से मार्केट क्या हो रहा है, एक रेंज के अंदर फंसा पड़ा हुआ है। मार्केट पूरा एक रेंज बाउंड हो चुका है। बट अगर अपन ओवरऑल बैंक निफ्टी का डेटा चेक करते हैं दोस्तों, कहीं ना कहीं यहाँ पर सैंतालीस छः सौ के लेवल पर भी बहुत ज़्यादा कॉल राइटिंग, यानी बहुत ज़्यादा कॉल सेलर है, कम से कम सैंतालीस छः सौ इस लेवल पर भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा कॉल राइटिंग है, मतलब कॉल को सेल करने वाले ज़्यादा है, सिंपल सी बात बोलूँ। वहीं अगर अपन निफ्टी को देखते हैं तो निफ्टी में कहीं ना कहीं कॉल सेलिंग ज़्यादा है, यानी बाईस पाँच सौ का लेवल यहाँ पर दोस्तों एक करोड़ के आसपास आप चेक कर सकते हो, निन्यानवे लाख आप एक करोड़ मान सकते हो मोटा मोटी कि यहाँ पर एक करोड़ का ओआई बाईस पाँच सौ पर बैठा हुआ है। मतलब निफ्टी भी डेटा जो है बाईस पाँच सौ के लेवल पे कॉल सेलर है, चाहते कि वे मार्केट बाईस पाँच सौ के नीचे ही रहे, यहाँ से ऊपर ना जाए। ये डेटा है, ठीक है दोस्तों। कहना चाहता हूँ कि अगर आप डेटा रीड करना चाहते हो जैसे फ्री ऑफ कॉस्ट में, तो आप फायर्स का अकाउंट ओपन कर सकते हो। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इसमें बहुत सारे फीचर्स है, जर्नल है, आप जर्नल में मेंटेन कर सकते हो, जहाँ पर आप ऑनलाइन जर्नल मेंटेन करोगे तो आपको पता रहेगा कि यार मैंने क्या गलती करी है ट्रेड में, वहाँ पर आप लिख सकते हो, वहाँ पर आप चार्ट वगैरह भी शेयर कर सकते हो। जर्नल एक ऑप्शन होता है। तो कहना चाहता हूँ अगर आप फायर का अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो लिंक उसका जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। चलिए बात करते हैं कि आखिर में किस तरीके से प्लान करना है। दोस्तों मार्केट को देखो कि मार्केट कहीं ना कहीं ये पूरा एक रेंज के अंदर आ चुका है, ठीक है। ये जो पूरा मार्केट है पूरा रेंज के अंदर आ चुका है। बट मैं यही बोलूँगा आपको, वापस यही बोलूँगा कि यार मार्केट इस रेंज के अंदर आपको स्कैल्प करना है, इस रेंज के अंदर स्कैल्प करना है, जो प्रॉफिट आता है आपको लेकर निकल जाना भाई, क्योंकि ये रेंज जो है ना बहुत खतरनाक है। ये जो इंडिया विक्स है ये कहीं ना कहीं यहीं पर साइडवेज करवा रहा है। तो ऊपर का जो लेवल बनेगा 47,710 और नीचे का जो लेवल बनेगा 47,385। इस अंदर की जोन के अंदर आपको ओनली स्कैल्प करना है, आपको यहाँ पर कुछ नहीं सोचना है। अगर इस जोन के अंदर मार्केट रहेगा तो आपको स्कैल्प ही देखना है, इसके अलावा आपको डायरेक्शनल वायरेक्शनल मत देखना मेरे भाई, बड़ा मुंह मिलेगा। हाँ अगर आपको मिल रहा है, जैसे यहाँ मिला एकदम से आपने बुक कर लिया, अच्छी बात है, ठीक है। फिर यहीं पर बात करता हूँ दोस्तों, कहीं ना कहीं अगर मेरा जो व्यू है, अगर बैंक निफ्टी 47,385 का लेवल ब्रेक करता है, अपना टारगेट रहेगा 47,000, ठीक है। उसके बाद अपने को यहाँ पर यहाँ तक प्राइस आएगा 47,000। अगर 46,900 को भी नीचे ब्रेक करेगा तो आपको आराम से 46,500 के लेवल देखने को मिल सकते हैं। बट जो मेरा व्यू है कि अगर अपने को ये 47,385 भी ब्रेक होता है तो अपने को आराम से 47 के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं। अपने को यही चाहिए, ज़्यादा नहीं चाहिए, तो अपने को ग्रीडी भी नहीं होना है। अगर आप डायरेक्शनल सोच रहे हो तो कम से कम 47,710 का लेवल अपने लिए ज़रूरी है, ध्यान देना अपने लिए ज़रूरी है ये, ठीक है। यहीं पर आ जाते हैं और कहीं ना कहीं निफ्टी में किस तरीके से प्लान करना है। देखो यार मैं यही कहूँगा कि निफ्टी में इस ट्रेंड लाइन को अपने चार्ट पर लगा लेना, क्योंकि ये काम कर सकती है, क्योंकि इसलिए काम कर सकती है। प्राइस यहाँ पर तीन बार इस पॉइंट पर आके कैंडल ने इसमें विक छोड़ा, यहाँ से प्राइस नीचे आया और यहीं से अपने को इस तरीके से लोअर हाई लोअर लो देखने को मिल रहा है। तो अगर मार्केट फ्लैट ओपनिंग करता है, मार्केट फ्लैट ओपनिंग करता है, तो आपको कहीं ना कहीं जो अपना निफ्टी है 22,450 के एरिया पर रिजेक्शन लेता हुआ देखने को मिल सकता है। फिर आपको ये कहीं ना कहीं 22,400 पर नीचे आता हुआ देखने को मिल सकता है इस तरीके से, क्योंकि ये जो एरिया है ये 22,450 का एरिया, इस पॉइंट पर अगर नीचे आएगा आपको यहाँ पर 22,400 एंड 22,380 के लेवल डाउन साइड में आपको देखने को मिल सकते हैं। एंड ध्यान देना, अगर मार्केट मेरे हिसाब से अगर ये गैप अप करेगा ना फिर ये साइडवेज हो जाएगा यहीं पर ये, ठीक है, ध्यान देना इस चीज़ को। हाँ अगर आप ऊपर साइड में प्लान करना चाहते हो तो मेरा जो लेवल ऊपर आएगा 22,530, इसके ऊपर जाएगा दोस्तों तो आपको कहीं ना कहीं जो है निफ्टी है कम से कम 22,550 एंड 22,570।
सॉरी गाइस, ये ये लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर नीचे डाउन साइड में अगर बाईस हज़ार बाईस हज़ार तीन सौ सत्तर का लेवल ब्रेक होता तो आपको आराम से यहाँ पर बाईस तीन सौ पचास एंड बाईस तीन सौ के लेवल आपको जो है देखने को मिल सकते हैं डाउन साइड में। तो ये मेरा व्यू है और मैं यही कहूँगा इस जोन के अंदर आपको जो स्कैल्प ही करना है। बट अगर मैं अपना व्यू देखूँ डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से दोस्तों, वो थोड़ा सा अपने को यहाँ पर इंडिकेशन दे रहा है भाई सेटअप कहीं ना कहीं डाउन साइड की तरफ हो सकता है। निफ्टी भी वही दे रहा है और बैंक निफ्टी भी वही दे रहा है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा आपको? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो यार तो कमेंट जरूर करना। मार्केट में वो ओनली एक रेंज के अंदर मार्केट पड़ा हुआ है, तो रेंज कोई ज़्यादा बड़ी नहीं है, छोटी रेंज है, समझना आसान है, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी इंडिया विक्स की वजह से जो मार्केट हो रहा है मैंने आपको बता दिया है। हमने देखा कि हर बार जो चुनाव होता है उस टाइम पे जो अपना इंडिया विक्स देखा जाए तो कहीं ना कहीं बढ़ता है, करेक्शन आती है। बट इस टाइम पे क्या हो रहा है कि मार्केट ऊपर जा रहा है, तो क्या पता दोस्तों क्या रिजल्ट आएगा भाई, वो तो आ, क्या पता उसको अपन ये अंदाज़ा नहीं लगा सकते। तो मार्केट कहीं ना कहीं ऊपर जा रहा है, बट इलेक्शंस का रिजल्ट आने से पहले मार्केट को करेक्शन चाहिए, क्योंकि जो स्मार्ट मनी होता है जो वो कभी भी टॉप पर बाई नहीं करता है फ्यूचर के लिए। कहीं ना कहीं दोस्तों अगर वो करेक्शन आती है फिर एक मार्केट के अपसाइड में अपने को देखने को मिल सकता है। तो देखते हैं क्या होता है आने वाले टाइम पे, ठीक है दोस्तों। ये अपना था वीडियो निफ्टी बैंक निफ्टी का प्रेडिक्शन वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड को ताकि उनको पता चले भाई अपन किस तरीके से प्लान कर सकते हैं कल के दिन। एंड साथ में सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा एंड कमेंट जरूर करके जाइएगा कि भाई आपका वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं आपसे यार नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत और आप सभी को जय श्री राम।